हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में बात होने वाली केवल एक स्टॉक के बारे में, जिससे रिलेटेड बहुत सारे लोगों ने रिक्वेस्ट भी किया था कमेंट सेक्शन में, तो कुछ चीज़ें इसी से रिलेटेड हम लोगों को यहाँ पे जाननी है। तो फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले भी जरूर कहना चाहूँगा, फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को हिट करना, तो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। अगर आप चाहो तो FREE Stock Market Classes को भी यहाँ पे फॉलो कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पर या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड यहाँ पे बात होने वाली है दोस्तों सबसे ज़्यादा popular bank among the retail investor. Yes दोस्तों, YES BANK की यहाँ पे बात होने वाली है। एंड अगर देखा जाए आज के दिन बाजार में हम लोग को अच्छी खासी वापस थोड़ा बहुत रिकवरी देखने को मिली एंड इसी के चलते बैंकिंग स्टॉक में भी रिकवरी थी, समवेयर अराउंड 900 टू 1000 पॉइंट्स के आसपास हम लोग को बैंक निफ्टी भी भागते हुए देखने को मिला। सो YES BANK में भी हम लोगों को लगभग सवा एक परसेंट के आसपास की तेज़ी यहाँ पे देखने को मिली है। सबसे ज़्यादा कमेंट्स यही थे कि YES BANK से रिलेटेड कल की अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो एक बुरी खबर भी आई थी। यस दोस्तों, एक बुरी खबर हम लोग को यहाँ पे देखने को मिली थी कि यहाँ पे सेबी ने इनके ऊपर फाइन लगा दिया एंड इसके बावजूद हम लोगों को यहाँ पे YES BANK में कोई नेगेटिव रिएक्शन देखने को नहीं मिला। तो इसी से रिलेटेड ये बात मैं आप लोगों को यहाँ पे बताने वाला हूँ, जो कि मैं इससे पहले भी बहुत बार डिस्कस कर चुका हूँ। तो एक काम कर लेते, पहले हम लोग उस खबर के ऊपर आ जाते, बाद में हम लोग वापस यहाँ पे कम बैक कर लेंगे। सो दोस्तों, खबर आप लोगों के सामने यहाँ पे ओपन हो चुकी है, बहुत ही आराम से पढ़ेंगे, जहाँ पे आप लोग देख सकते हैं security and exchange board of India SEBI has impose a penalty of rupees twenty five crore on Yes Bank. उसी के साथ साथ ये पेनल्टी उन्होंने और तीन सीनियर एग्जीक्यूटिव्स के ऊपर भी लगाई हुई है, जो कि यहाँ पे वेल्थ मैनेजमेंट के टीम में हम लोग को देखने को मिलते थे। एंड इनके ऊपर आरोप क्या है? सो दोस्तों, इनके ऊपर आरोप था कि जो कस्टमर है, राइट, इनको वो इन्फ्लुएंस करते थे कि उनका जो फिक्स्ड डिपॉजिट है, एफडी, राइट, उनका जो इन्वेस्टमेंट जो का जो पोजीशन है उसको ऑल्टर किया जाए, चेंज किया जाए। एंड जो 81 बॉन्ड्स है, जो एडिशनल टीयर 1 हम लोग जिसको 81 के नाम से जानते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है बॉन्ड्स, उस रिस्की इंस्ट्रूमेंट में यहाँ पे पैसा लगाने से रिलेटेड ये बातें यहाँ पे होती थी। सो, ये जो इन्फ्लुएंस किया जाता था ये बहुत ही गलत चीज़ है, राइट। अलग अलग चीज़ें यहाँ पे बताई जाती थी एंड इसी के चलते हम लोग को एक पेनल्टी लगते हुए देखने को मिली है। अगर मैं बात करूँ तो वापस कहना चाहूँगा YES BANK के ऊपर 25 करोड़ एंड जो तीन लोग थे हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं उनके ऊपर भी यहाँ पे सेबी ने पेनल्टी लगाई है, जो कि आप लोग देख सकते हो। The regulator impose a penalty of 1 crore on Vivek Kanwar करके हैं। एंड उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें जो हेड है ऑफ प्राइवेट वेल्थ मैनेजमेंट जो आशीष एंड जसजीत करके, तो उनके ऊपर 50 लैक्स की पेनल्टी ईच दोनों के ऊपर यहाँ पे लगाई हुई है। सो ये बात हम लोगों ने देख ली। ऑब्वियसली ये न्यूज़ कैसी है, नेगेटिव न्यूज़ है, बट जैसे मैं आप लोगों को कहता हूँ YES BANK से रिलेटेड जितनी भी नेगेटिव न्यूज़ आती है उसका एक अलग पहलू भी है जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए। मतलब थोड़ा हम लोग आगे बढ़ लेते हैं, थोड़ा सा और जानकारी हासिल करने की कोशिश करते हैं।
जिससे कि हम लोगों को ये एग्जैक्टली टॉपिक क्या है वो डिटेल में समझ आएगा। सो आप लोग देख सकते हैं सेबी ने खुद बोला है कि यहाँ पे उनके पास बहुत सारे कंप्लेंट्स आए थे इन्वेस्टर्स के through in regards of what 81 bond से रिलेटेड जो YES BANK ने यहाँ पे इशू किए थे। एंड इसीलिए यहाँ पे सेबी ने क्या किया था, इन्वेस्टिगेशन, आप देख सकते हैं it said it conducted an investigation and found that 81 bonds of Yes Bank were sold to retail investor between December 1 16 की बात है एंड फेब 29 2020, इसके जो बीच में आप देख सकते हो एक बारह सोलह, राइट, एंड उसी के साथ साथ ट्वेंटी नाइन्थ फेब 20, इसके जो बीच में यहाँ पे जो बॉन्ड्स यहाँ पे बेचे गए हैं इन्वेस्टर्स को YES BANK के थ्रू 81 हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं, इसमें ये इन्वेस्टिगेशन यहाँ पे किया गया एंड ये पाया गया कि इसके बीच में दरमियान ये बॉन्ड्स यहाँ पे बेचे गए। आपको समझ में आ रहा है मैं एग्जैक्टली क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ। दिसंबर 16 से लेके 20 दोस्तों ये जो बीच का इसका जो पीरियड है ना, मैक्सिमम पीरियड, ये यहाँ पे जो पुराना मैनेजमेंट था राणा कपूर एंड उनके अंडर का मैनेजमेंट, वो भी हम लोगों को इसमें इन्वॉल्व होते हुए देखने को मिल रहा था। एंड यही चीज़ मैं इससे पहले भी आप लोगों को बोल चुका हूँ, YES BANK के ऊपर ऐसे बहुत सारे खबरें आप लोगों को देखने को मिलेगी जो कि फ्रॉड से रिलेटेड हो सकती है, एलिगेशन से रिलेटेड हो सकती है, केसेस से रिलेटेड हो सकती है। बट ये आप लोगों ने चेक करना चाहिए क्या ये रिसेंटली रिलेटेड है, मतलब अभी अभी कुछ यहाँ पे गड़बड़ हुई है, या फिर ये जो पुरानी जो चीज़ें हम लोगों को देखने को मिली थी, क्यों वो बैंक पाँच सौ रुपये से पाँच रुपये पे आई थी, तो इसमें ये सारी चीज़ें ऑलरेडी फैक्टर इन हो चुकी थी। सो आप लोग कह सकते हो, ये देखिए आप ही के सामने यहाँ पे बताया गया है कि ये जो बातें हैं रिटेल इन्वेस्टर से रिलेटेड, ये जो बॉन्ड बेचे गए थे सोलह दिसंबर 16 से लेके ये फेब 2020 तक के सारा डेटा हम लोग को देखने को मिला, उसमें सारी चीज़ें हम लोग को होते हुए देखने को मिली है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, जब भी ये 81 बॉन्ड्स की बातें आती है दोस्तों, तो बहुत सारे जो अगर हम लोग बोलते हैं ना निगोसिएशंस की बात आती है, चाहे वो बायर हो या फिर सेलर हो, सो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो लगभग 1300 इंडिविजुअल एज एन इन्वेस्टर हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं इन सारी चीज़ों में हम लोग को आ, मतलब अफेक्ट होते हुए यहाँ पे देखने को मिले हैं, ऐसा भी आप लोग चाहो तो यहाँ पे बोल सकते हो। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, जो ये 81 बॉन्ड्स हम लोग को यहाँ पे देखने को मिलते थे, राइट, उसको अलग नाम से यहाँ पे रिप्रेजेंट किया जाता था YES BANK में। एज अ प्रोडक्ट क्या बताया जाता था, उसको सुपर एफडी बताया जा रहा था या फिर एज सेफ एज एफडी ऐसा बोला जाता था, जो कि गलत है। जैसे मैंने आप लोगों को बोला ना, इन्फ्लुएंस किया जाता था, मैनिपुलेट किया जाता था कि वो एक्चुअल में एफडी नहीं है, वो बॉन्ड्स है एंड बॉन्ड्स के अपने कुछ रिस्क होते हैं, आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है। एंड और तो और अगर आप लोग इस चीज़ों को अगर आप लोग और डिटेल में यहाँ पे आ, मतलब पढ़ने की कोशिश करोगे तो ये भी समझ में आ रहा था, जो टर्म शीट भी रहती है वो भी इन्वेस्टर के साथ, मतलब मैक्सिमम इन्वेस्टर के साथ यहाँ पे शेयर ही नहीं किया करते थे। एंड उसी के साथ साथ जो कंफर्मेशन रहता था वो भी यहाँ पे हम लोग को लेते हुए देखने को नहीं मिल रहा था। सो पूरी तरीके से बोलते हैं ना, इन्वेस्टर को अंधेरे में रख के ये सारी चीज़ें हम लोग को यहाँ पे देखने को मिलती थी, राइट। एंड जितने भी फीचर्स थे जो बॉन्ड से रिलेटेड रिस्क रहता है ना, बॉन्ड एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है वहाँ पे भी रिस्क रहता ही है, ऐसा नहीं कि रिस्क फ्री है करके। सो जितने भी एसोसिएटेड रिस्क रहते थे, जितने भी फीचर्स रह, रहा करते थे वो बॉन्ड से रिलेटेड, उसको भी क्या किया जाता था, हाइड किया जाता था। तो ये सारी चीज़ें अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, अल्टीमेटली एक ही बात बोलना चाहूँगा कि यहाँ पे इन्वेस्टर को गुमराह किया जाता था कि आप एफडी से अच्छा यहाँ पे बॉन्ड के ऊपर आ जाओ, एंड वो बॉन्ड का नाम भी चेंज किया करते थे, 81 बॉन्ड नहीं, क्या बोलते थे, सुपर एफडी या फिर एस एफ एस एफडी करके यहाँ पे बोला जाता था। एंड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, यहाँ पे जो मेजर अगर हम लोग कहें कि इनके जो टारगेट हुआ करते थे वो 70, 80, 90 ईयर्स ओल्ड, जो इस एज की जो कैटेगरी वाले जो इन्वेस्टर रहते थे स्पेसिफिकली, उनको यहाँ पे वो टारगेट करने की कोशिश यहाँ पे करते थे। सो दोस्तों आप लोग देख सकते हो ये सारा खेल हम लोगों को यहाँ पे YES BANK में देखने को मिलता था। बट अगेन कहना चाहूँगा 2016 से लेके अभी तक की बात यहाँ पे हो रही है, एंड इसके बीच में आप लोगों को जैसे मैंने बताया कि तभी के M D and C O Rana Kapoor हम लोग को यहाँ पे देखने को मिलते थे। एंड ये जो 81 बॉन्ड से रिलेटेड भी जो बातें हम लोग को देखने को मिलती थी, प्राइवेट वेल्थ मैनेजमेंट की टीम भी हम लोग को यहाँ पे देखने को मिलती थी, जो कि बॉन्ड से रिलेटेड ही चीज़ें हम लोग को होते हुए देखने को मिल रही थी, वो सब कुछ वहीं से हम लोग को होते हुए देखने को भी मिला है। सो ओवरऑल बताने का मकसद क्या है, मैं इससे पहले भी कवर कर चुका हूँ कि यहाँ पे YES BANK के ऊपर इसके पहले भी बहुत सारे ऐसे खबरें हम लोग को यहाँ पे देखने को मिली है, तो इसीलिए आप लोगों ने वो चेक करना होता है। ये खबर मैं वापस कहना चाहूँगा, ये कल लेट नाइट आई थी ये खबर। सो आज के दिन इसके ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट क्यों नहीं आया, इसीलिए बहुत सारे लोग पूछ रहे थे। तो इसका रीज़न ही वही है कि अभी की YES BANK वो डिफरेंट है एंड पहले की जो YES BANK थी राणा कपूर के अंडर वो डिफरेंट है करके, राइट। क्योंकि जो ये सारी जो बोलते हैं ना, ये जो पाप उन्होंने किए वो ऑलरेडी YES BANK झेल चुका था, जैसे मैं आप लोगों को दिखा चुका हूँ मैक्सिमम 5 साल का चार्ट, ये देखिए, ये यहाँ से वो यहाँ तक 5 रुपये तक गिरा क्यों था, यही सारे कारनामे उन्होंने किए थे। एंड यही सारी चीज़ें हम लोग को एक एक इन्वेस्टिगेशन के फॉर्म में और भी आगे फ्यूचर में देखने को मिलने वाली है। सो फिलहाल की जो YES BANK है उससे उसका कोई लेना देना नहीं रहेगा, राइट। तो ये चीज़ें आप लोगों को यहाँ पे समझ में आनी चाहिए। सो आई आशा करता हूँ आप लोगों को मेन टॉपिक यहाँ पे समझ में आया होगा, राइट। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें थर्टीन अप्रैल की, आज ही के दिन की थर्टी, थर्टी वन परसेंट हम लोग को यहाँ पे डिलीवरीज यहाँ पे देखने को मिली है थर्टीन अप्रैल के दिन। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें आज के दिन बाजार का माहौल हम लोग को अच्छा देखने को मिला, इसीलिए थोड़ी सी पॉजिटिविटी यहाँ पे देखने को मिली है। बट अगेन कहना चाहूँगा स्टार मार्क लगाकर, जैसे मैं दो स्टॉक्स के बारे में हमेशा रिटेल इन्वेस्टर को वार्न करता हूँ, एक है Tata power and Yes Bank. इन दो स्टॉक्स की अगर मैं बात करूँ तो पहले अपना मेन कोर पोर्टफोलियो बना लो एंड उसके बाद अगर थोड़ा बहुत अगर आप लोग लगा सकते हो तो वहाँ पे आप लोग चाहो तो लगा सकते हो। बट अगर आपने मेन कोर्स में ही अगर इन स्टॉक्स को ज़्यादा भर लिया तो आपका पोर्टफोलियो बहुत ज़्यादा रिस्की हो सकता है। हाँ, अगर वो ऊपर भाग गए तो आपको अपने रिस्क का रिवॉर्ड भी मिल जाएगा। बट जैसे मैं कहता हूँ कि रिटेल इन्वेस्टर ने हमेशा बैलेंस वे में आगे बढ़ना चाहिए। सो YES BANK की बात करें तो ऑब्वियसली यहाँ पे एनपीएस से रिलेटेड बातें भी हम लोगों ने देखनी है, क्योंकि YES BANK का ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। करंट YES BANK का नहीं है, वो पुराने YES BANK ने सारी चीज़ें की थी, 40,000 करोड़ का एनपीए है। सो कितना हद तक वो रिकवर कर पाते हैं ये भी हम लोग को क्वार्टर फोर के नंबर में समझ में आने वाला है। सो इन सारी खबरों के चलते यही कहना चाहूँगा कि अगर आपको अपडेट रहना है तो इस चैनल को ऐसे ही सब्सक्राइब करके रख लेना। सो आई आशा करता हूँ आप लोगों को सारी बातें पता चल गई होगी, तो जरूर इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।